Bihar में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं और ऐसे में चिराग पासवान की पार्टी के साथ बड़ा खेला हो सकता है। Bihar में मुख्य विपक्षी दल आरजेडी के विधायक मुकेश रोशन के इस दावे से खलबली मच गई है। मुकेश रोशन का कहना है कि चिराग पासवान के तीन सांसदों को अपने कब्जे में लेने के लिए BJP ने पहल शुरू कर दी है। ऐसे में दबी जुबान में कानाफूसी शुरू हो गई है और कई तरह के सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि क्या केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान का मोदी सरकार से मोह भंग हो गया है? क्या BJP सच में चिराग के सांसदों को तोड़ने वाली है? अगर आपके मन में भी ये सवाल हैं तो वीडियो को अंत तक देखिए, सब समझ जाएंगे। मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आपको ये सब समझने में बड़ी आसानी होगी। तो चलिए सबसे पहले नेताओं के बयान से शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जान लें कि पार्टी में टूट का दावा आरजेडी के विधायक मुकेश रोशन ने किया है। कहा है कि बहुत जल्द ये नतीजा आएगा कि LJP रामविलास के तीन सांसद BJP में शामिल हो जाएंगे। BJP का ये इतिहास रहा है। कई विधायकों को उन्होंने अपने पाले में किया है। विकासशील इंसान पार्टी को समाप्त करने का काम किया, अब LJP पर लगी है। जब जब चिराग पासवान आंख दिखाते हैं तो उनका इलाज करना वो लोग शुरू कर देते हैं। हालांकि इस पूरे मामले पर LJP रामविलास के प्रवक्ता राजू तिवारी ने कहा है कि इस तरह के बयान का कोई मतलब नहीं है। इस तरह की बातों पर जवाब देना वो बिल्कुल उचित नहीं समझते हैं। LJP रामविलास की पार्टी में टूट हो या ना हो, लेकिन इस दावे के पीछे कई ऐसी वजहें हैं जिसके चलते इस तरीके का बयान दिया गया है। दरअसल चिराग पासवान केंद्र में मंत्री हैं। वो पिछले कुछ दिनों से मोदी सरकार की लाइन से अलग चल रहे हैं। BJP के कई फैसलों का विरोध कर चुके हैं। ऐसे में इसको लेकर विपक्ष हवा देने की कोशिश कर रहा है। चिराग पासवान ने कोटा के अंदर कोटा को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध किया। उन्होंने केंद्र सरकार के फैसले से अपना निर्णय अलग रखा। इसके बाद फिर लेटरल एंट्री के जरिए हाल ही में 45 पदों पर जो नियुक्ति निकाली गई थी, इस पर उन्होंने खुलकर बोला। उन्होंने केंद्र को घेरा। बाद में इस फैसले को रद्द करना पड़ा। केंद्र सरकार की ओर से जब लोकसभा में वक्फ संशोधन बिल पेश किया गया तो इसका भी विरोध किया। वक्फ बोर्ड बिल को जेपीसी में भेजने की मांग की। इसके बाद झारखंड में उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया। बीते 25 अगस्त को उन्होंने पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक की थी। उन्होंने ये भी कहा था कि अगर बात नहीं बनी तो अकेले भी वहां वो चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। और सबसे बड़ी बात, जिस जातीय जनगणना पर राहुल गांधी BJP को घेरना चाहते हैं, उसी जातीय जनगणना को लेकर चिराग विपक्ष के सुर में सुर मिला चुके हैं। हालांकि तमाम दावों के बीच चिराग पासवान ने पार्टी में टूट को लेकर उठाए जा रहे सवाल पर बीते गुरुवार 29 अगस्त को इस पर प्रतिक्रिया दी है। चिराग ने कहा कि काठ की हांडी बार-बार नहीं चढ़ती। मेरी पार्टी के सांसद खुद स्पष्टीकरण दे चुके हैं। मुझे राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाने पर भी उन्हीं लोगों की सहमति थी। जो लोग सोचते हैं कि इस तरीके की सोच या अफवाह को हवा देकर चिराग पासवान को डरा दिया जाएगा तो ये काठ की हांडी बार-बार नहीं चढ़ेगी। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही पशुपति पारस ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। इसके साथ ही BJP के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल ने भी पशुपति पारस से मुलाकात की थी।
मुलाकात के बाद पारस ने भरोसा दिलाया था कि आगामी विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी एनडीए के साथ रहेगी। ऐसे में इसे भी कई एंगल से देखा जा रहा है।